कि हम पढ़ाई किस लिए करते हैं, तो कई बार हम अपने फ्यूचर के लिए करते हैं, और कई बार हम अपने सम्मान के लिए करते हैं, और कई बार हम किसी के लिए कुछ करते हैं, और वो क्या है मैं आपको बताता हूँ, माल लीजिए आप लेटिनेंट बनते हैं, आपके आफिसर थे, आईएस ओफिसर थे, गाजवाद केडर, मतलब गाजवाद जिले में वो आईएस ते डिस्रिक्ट मजिस्रिक्ट थे, एक दिन क्या होता है, उनके पिताजी बिना बताए उन्हें उनसे मिलने लिए आ जाते हैं, और आते कैसे हैं, ट्रेंज से आते हैं, जो वो पता चलता है कि ये जो आईएस ओफिसर है, उनके पताजी है, और वो उन्हें बिना बताए आना चाहते हैं, और वो ट्रेंज से आते हैं, रेलवेस टेशन पहुंसते हैं, तो पुलिस वालों को पता चलता है कि ये जो आईएस अदिकारी है, ये उनके फादर है, पुलिस क इस बाप को बिना बताई इतना सम्मान मिल जाए ना, उसे इससे अच्छा बच्चा अपने जीवन मिल जाए उसका स्वर्ग यहीं धरती पे हो जाए तो आप कहते हैं हमारे माबाप को स्वर्ग मिलेगा जाके, नहीं, एक माबाप का स्वर्ग धरती पे ही होता है अगर उसके आपको नहीं, आपको तो जीवन अच्छा करेगी, आपके माबाब को स्वर्ग देखेगी